हलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक टो मैं चैनल खान एक्ट्रिकर्स दोस्तों आज की वीडियो है सेलिंग फैन के उपर दोस्तों यह सेलिंग फैन जो आप लोगों सबसे पहले मिले तो दोस्तों मैं इसकी अंबॉक्सिंग भी करूंगा और इसको चला करके भी दिखाऊंगा किस परकार से चलता है और वह जो फैन होते हैं उसको आप प्रिश बोड तक जाने की ज़रेत पर पड़ती है दोस्तों आप देख सकते हैं यह जो हमार चलता है यहां पर देख सकते हैं सकते हैं हाफ इसे निकाल्देदा है और आप को दिखाते हैं कि दोस्तों जपके इसमान का यहां पर लिखाब बारास उनेम का एक दम लॉंग को दिखाएंगे इसे कुछ इस परकार से तो दोस्ते यह देख सकते हैं इसमें एक यूजर मैनुएल निकला हुआ इसमें सारी चीजें लिखिए हैं किस परकार से इसकी फिटिंग करनी है और कैसे इसको लगाना है तो चलिए इसे साइड में करते हैं और इसके अंदर देखते हैं क्या क्या है तो देखिए यहां पर एक राड है लटकाने के लिए लेकिन यह छोटा रेड है तो हर फैन में रहता है दोस्तों इसके साथ एक हमारा रिमोट है जिससे यह आपरेट होगा और एक वायर इसमें लगी हुई है और यह सेल है रिमोट का और यह इसका क्लैम है और इसकी मोटर इ कुछ इस परकार से है और पराइस की बात करें तो दोस्तों मुझे 3680 रूपिये में रिसीब हुआ है और दोस्तों यह सीलिंग फैन इनिमेटर के लिए एकदम बेस्ट है तो देख सकते हैं कितना छोटा यह मोटर इसका बनाया हुआ है कंपनी ने एकदम छोटे में एकदम आ लिए खावा रेटिंग 230 बोल्ट सिंगल फेस 35 वार्ड का सिलिंग फैन है के लिए एकदम पेस्ट है तो दोस्तों देख सकते हैं यह हमारा जो सेलिंग पाइन केवल एक बैरिंग पर यह बैरिंग आप लोगों को दिख भी रही होगी दोस्तों और नीचे का जो हिस्सा इस लाइटें है वो लाइट ने जल रहे आप देख सकते हैं दोस्तों यह बील्ड डीची फैन है ब्रसलेस डारेट करंट यह यह आमारी जो सरक्यट है यह डीसी बना करके इसको चलाएगी तो आप देख सकते हैं और इसमें एक sensor लगाए इससे sensor से हमारा remote control यह करेगा पंक यह जो हमारा ceiling fan किस परकार से operate होगा अभी आप लोग को हम लगा कर के दिखाते हैं और यह पूरा देखे यहां पर magnet लगाओ इसी magnet पर यह घूमेगा ऐसे तो दोस्तो आप देख सकते हैं जैसा कि हमारा सेलिंग फैन लग चुका आप देख सकते हैं और यह हमारा रिमोट है तो दोस्तो इसी रिमोट से यह हमारा सेलिंग फैन ऑपरेट होगा जानी चलेगा तो चलिए हम स्विच बोर्ड तक चलते हैं पहले तो दोस्तो देख सकते ह पर हमारे स्विच बोड में रेगूरेटर लगा हुआ तो इस रेगूरेटर को निकालना पड़ेगा क्योंकि इसके साथ रेगूरेटर नहीं होना चाहिए तो इससे हम निकाल लेंगे तो अभी मैं इसे इसे फुल करके और इसे आन करके आप लोगों को चला करके दिखाता है अब इसी रेमोट से या उपरेट होगा तो चलिए इसे हम आन करते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं अधेरेटर यहीं पांच नमबर तक आई और यह हमारां डिष्ट मूड इसे जब प्रेस कर देंगे तो एक दम फुल स्पीड में चलने लगेगा तो दोस्ती देख सकते हैं मैं इसे बूस्ट मूड पे कर दीया देख है एकदम फुल स्पीड में चल रहा से लिंगफैन हमारा यह एक दम फूल तो दोस्तो देख सकते हैं कितना अच्छा फायन है आप भी अपने घर में इसे लगा सकते हैं और इस फायन का मज़ा ले सकते हैं तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो जादा जदा लाइक करें शेर करें सस्क्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें